मॉर्निंग स्टूडेंट्स पाठ एक वह चिड़िया जो यह एक कविता है और इसके कवि हैं केदारनाथ अग्रवाल जी। सर्वप्रथम इसका सस्वर वाचन करेंगे। सभी बच्चे ध्यान दें। वह चिड़िया जो चोंच मार कर दूध भरे जुंडी के दाने, रुचि से रस से खा लेती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया, नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो कंठ खोल कर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उंडेल कर गा लेती है। वह छोटी मुँह बोली चिड़िया, नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो चोंच मार कर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है। वह छोटी गर्बीली चिड़िया, नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। तो इसका वाचन था। इसके बाद आप सभी इसका भावार्थ ध्यान से सुनेंगे। इस कविता में कवि ने अपने मानवीय गुणों को उजागर किया है। वह चिड़िया जो चोंच मार कर दूध भरे जुंडी के दाने, वह जो चिड़िया है, जो कल्पित चिड़िया है, जो कवि ने अपनी कल्पना के कल्पना के अनुसार जिस चिड़िया का वर्णन किया है, वो इस प्रकार है। वह चिड़िया जो जो चिड़िया है, वह अपनी चोंच में क्या ले जाती है? जुंडी के दाने। जुंडी का अर्थ है गेहूँ या अनाज के दाने अपने मुँह में ले जाती है। रुचि से रस से खा लेती है और उन दानों को बड़ी रुचि से, बड़े चाव से, बड़े प्यार से, बड़े रस से, स्वाद से उनको खा लेती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया, और चिड़िया कैसी है? संतोषी है और छोटी है। उसे जो भी मिल जाता है उसमें वह परम संतोष हो जाती है। नीले पंखों वाली मैं हूँ। चिड़िया कैसी है? नीले पंखों वाली। मुझे अन्न से बहुत प्यार है। और चिड़िया कह रही है उसे किससे प्यार है? अन्न से। दूसरा पद्यांश देखिए। वह चिड़िया जो कंठ खोल कर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उंडेल कर गा लेती है। वह छोटी मुँह बोली चिड़िया। तो वह जो चिड़िया है वह अपनी कंठ से, मधुर कंठ से क्या करती है? पूरे वन में बड़े मधुर स्वर से गाती है। वह छोटी मुँह बोली चिड़िया, और चिड़िया कैसी है? छोटी है और मुँह बोली है। नीले पंखों वाली मैं हूँ, और चिड़िया कैसी है? नीले पंखों वाली। मुझे विजन से बहुत प्यार है। और चिड़िया को किससे प्यार है? विजन से। विजन का अर्थ है एकांत जगह से। तो उस चिड़िया को कहाँ रहना पसंद है? एकांत जगह में रहना उस चिड़िया को पसंद है।
वह चिड़िया जो चोंच मार कर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर, और वो जो चिड़िया है वह अपनी चोंच में कहाँ गई? नदी के पास गई। जल का मोती ले जाती है, और उस नदी में, नदी से क्या करती है? जल का, जल की बूंदों का मोती अपनी चोंच में ले जा लेती है, अर्थात अपनी प्यास बुझा देती है। वह छोटी गर्भीली चिड़िया मुझे नीले पंखों वाली मैं हूँ। तो वह जो छोटी चिड़िया है वह कैसी है? गर्भ से भरी हुई है। नीले पंखों वाली मैं हूँ, और कैसी है? नीले पंखों वाली। मुझे नदी से बहुत प्यार है, और उस चिड़िया को किससे प्यार है? नदी से भी उसको बहुत प्यार है। तो ये इसका भावार्थ था। इसमें तीन पद्यांश हैं, तीनों पद्यांशों का भावार्थ मैंने आपको बताया। और इस कविता की आप सभी आप सभी बच्चे आठ पंक्तियाँ, कोई सी भी आठ पंक्तियाँ कंठस्थ याद करेंगे। Okay, thanks.